नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
दक्षिण Nagpur विधानसभा क्षेत्र में Nagpur सुधार प्रन्यास के माध्यम से 14 विभिन्न खेलों के मैदानों को एकीकृत तरीके से विकसित किया गया है। इन्हीं में शामिल हनुमान नगर तिकोनी मैदान का बास्केटबॉल ग्राउंड का केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने अवलोकन किया। इस अवसर पर Nagpur सुधार प्रन्यास के अध्यक्ष मनोज कुमार सूर्यवंशी ने गडकरी का पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया। बैठक के दौरान नितिन गडकरी को यह जानकारी दी गई कि इस मैदान पर दो राष्ट्रीय स्तर के बास्केटबॉल कोर्ट, चेंजिंग रूम और toilet block, ground levelling, high mast electric light का निर्माण पूरा हो चुका है और खिलाड़ी मैदान पर अभ्यास कर रहे हैं। इस दौरान नितिन गडकरी ने खिलाड़ियों से बातचीत की और उन्हें हर दिन अपने मोबाइल पर गेम खेलना बंद कर मैदान पर खेलने के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने खिलाड़ियों के माता-पिता से भी राय मांगी कि उन्हें मैदान में किस प्रकार की सुविधाएं दी जा सकती है। खिलाड़ियों के अनुरोध पर गडकरी ने बास्केट में गेंद फेंकी और खिलाड़ियों और दर्शकों ने तालियां बजाकर अभिनंदन किया। गडकरी ने मैदान के विकास पर संतोष व्यक्त किया और खिलाड़ियों को नववर्ष की शुभकामनाएं देते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। बीते हुए समय में कोरोना महामारी ने आम जीवन को अस्त व्यस्त कर दिया। विशेषकर सामान्य व्यक्ति की अर्थव्यवस्था लड़खड़ा गई है। उद्योग इकाइयों पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। व्यावसायिक मार्ग अपने आप को असहाय महसूस करने लगा है। ऐसे विपरीत परिस्थितियों में कांग्रेस ने व्यापारियों के उत्थान की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी ऐसे व्यक्ति के सुदृढ़ कंधों पर डाली है जो हनुमान की तरह संजीवनी बूटी लाने का काम करेगा। इस आशय के विचार पूर्व सांसद विजय दर्डा ने कांग्रेस के महाराष्ट्र व्यापारी उद्योग सेल के अध्यक्ष अतुल कोटेचा के सत्कार समारोह के अवसर पर व्यक्त किए। दर्डा ने कहा कि यह तो सर्वविदित है कि आज की परिस्थितियों में राज्य की व्यापार उद्योग इकाइयां नाजुक मोड़ पर आ गई है। कितनी फैक्ट्रियों में तालाबंदी हो गई, कितने ही लोगों के हाथ से रोजगार छिन गया, वर्क फ्रॉम होम की नौबत आ गई। बार-बार समय बदलने से रोजमर्रा के दुकानदार भी हैरान परेशान हो गए। दर्डा ने यह भी कहा कि कांग्रेस ने सही समय पर सही व्यक्ति के हाथों में कमान सौंपी है। चूंकि कोटेचा स्वयं एक व्यापारी है और उनको इस वर्ग के नागरिकों की सारी तकलीफें अच्छी तरह से पता है, वे जरूर इस वर्ग के उत्थान के लिए कार्य करेंगे। प्रभाग 15 के अंतर्गत सीताबर्डी कुम्हारटोली के निवासी नियमित पानी बिल भरने के बावजूद पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। मनपा और ओसीडब्ल्यू द्वारा अनेक महीनों से इस बस्ती के नागरिकों को मिल रही नियमित जलापूर्ति में कटौती कर कुल 3 घंटे की समय सीमा रखी है। ठंड का मौसम होने के कारण लोग सुबह 6 बजे पानी नहीं भर सकते।
इसलिए अनेक निवासी केवल सुबह के समय जलापूर्ति होने की वजह से ग्रस्त है। स्थानीय नागरिक पश्चिम Nagpur के विधायक विकास ठाकरे से कुम्हारटोली में जलापूर्ति की समस्या को लेकर मिले और ज्ञापन सौंपा। समस्या सुनने के बाद विधायक ठाकरे ने ओसीडब्ल्यू के अधिकारी से चर्चा करने के बाद नागरिकों को जल्द ही समस्या का हल करने का आश्वासन दिया है। प्रतिनिधिमंडल में कांग्रेस ब्लॉक 10 के उपाध्यक्ष विजय कुर्यवंशी, शहर कांग्रेस के महासचिव बाबूलाल साहू, ब्रजेश मिश्रा, अजय कुर्यवंशी एवं कुम्हारटोली के नागरिक उपस्थित थे। गत वर्ष 2021 में 14 नवंबर से 13 दिसंबर तक एक महीने में देश भर में शादियों का पहला चरण शुरू हुआ, जिसमें देश भर में लगभग 25 लाख शादियों के जरिए लगभग 3 लाख करोड़ रुपए का व्यापार हुआ, जिससे बेहद उत्साहित होकर देश भर के व्यापारियों ने आगामी 14 जनवरी संक्रांति के दिन से शादियों के दूसरे चरण के दौरान व्यापार की बड़ी संभावनाओं को देखते हुए व्यापक स्तर पर तैयारियां की हुई थी। लेकिन इसी बीच अचानक दिल्ली एवं महाराष्ट्र सहित देश भर में कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी होने की वजह से विभिन्न राज्य सरकारों द्वारा प्रतिबंध लगा दी गई। विभिन्न पाबंदियों के कारण देश भर में दूसरे चरण के शादियों के इस सीजन में लगभग 30 लाख से ज्यादा शादियों के जरिए लगभग 4 लाख करोड़ रुपए से अधिक व्यापार होने की संभावना थी, जो अब विभिन्न पाबंदियों के चलते बहुत तेजी से घटकर केवल 1.5 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है। इससे व्यापारियों का उत्साह टूट गया है। यह कहते हुए confederation of all India traders के अध्यक्ष बीसी भरतिया ने कहा कि अतः कोविड आंकड़ों में अचानक बढ़ोतरी की वजह से व्यापारी वर्ग को काफी नुकसान झेलना पड़ रहा है। शहर में निरंतर जारी विकास कार्य के अंतर्गत पूर्व विधायक गिरीश व्यास के विकास निधि के माध्यम से एवं स्वास्थ्य समिति अध्यक्ष संजय महाजन के प्रयासों से भगवान महावीर चिंतेश्वर वार्ड के अंतर्गत जैन मंदिर क्षेत्र के पास स्वर्गीय छोटेलाल मोदी मार्ग का सीमेंट कंक्रीट रोड का भूमि पूजन किया गया। समाज सेवी विदर्भ सेवा समिति के कार्याध्यक्ष डॉक्टर संतोष मोदी, परवारपुरा जैन मंदिर के अध्यक्ष दिनेश जैन के हस्ते इस सड़क उद्घाटन किया गया। इस अवसर पर स्वास्थ्य समिति अध्यक्ष नगर सेवक संजय महाजन, भाजपा शहर पदाधिकारी सनत जैन, समाज सेवी मुनिभक्त सुरेश डायमंड, रमेश चुन्नीलाल जैन, अशोक कुमार जैन, सुनील जैन, बाला पलसापुरे, प्रकाश शेंडे, सोनू सिंघई, प्रशांत मानेकर, राहुल जैन, गौरीशंकर खापेकर, सुबोध जैन, विशाल जैन, महिला पदाधिकारी रजनी जैन, सुनैना सोनी सह क्षेत्र के नागरिकों की उपस्थिति रही। Central India group of institution Lonara में सावित्रीबाई फुले जयंती मनाई गई। इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि डॉक्टर कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद थे। Ayesha Ansari, Tushar Meshram, doctor S M Rajan, Madan Kadve, Swati Bodhankar, Sagar Thakre, doctor Swati Raut, doctor Seema Chikhale, doctor Yasmin Siddiqui और बीना जॉय आदि मान्यवर उपस्थित थे। इस कार्यक्रम में शुरुआत सावित्रीबाई फुले की प्रतिमा को माल्यार्पण कर और श्रद्धांजलि देकर की गई। पूरा देश हर साल 3 जनवरी को उन्हें याद करता है। विशेष तौर पर महिलाएं जो उनका योगदान कभी नहीं भुला सकती। छात्रों ने भाषण, काव्य तथा विभिन्न स्पर्धाओं द्वारा उन्हें याद किया। डॉक्टर अनीस अहमद ने अपने भाषण में सावित्रीबाई फुले को याद करते हुए कहा कि उन्होंने भारत के कई कुरीतियों को खत्म कर महिलाओं की स्थिति में सुधार लाने में अहम योगदान दिया है। शनिवार 1 जनवरी को परवापुरा मंदिर प्रांगण में आचार्य विद्यासागर महाराज जी के शिष्य मुनि श्री पवन सागर जी महाराज एवं नगर गौरव मुनि श्री सुब्रत सागर जी महाराज के सानिध्य में नववर्ष के पावन सुबह पर 8 बजे संत शिरोमणि आचार्य श्री विद्यासागर महाराज जी की पूजा भक्ति भाव संगीत के साथ मनाई गई। इस कार्यक्रम के आयोजन में सकल जैन समाज Nagpur के पदाधिकारी, परवापुरा महिला मंडल श्री दिगंबर जैन परिवार मंदिर, श्री दिगंबर जैन महासमिति पुलक मंच परिवार Nagpur का योगदान रहा। सहयोजिका डॉक्टर ऋचा राजकुमार जैन द्वारा मंच संचालन किया गया। इस अवसर पर श्री परवारपुरा मंदिर ट्रस्ट के पदाधिकारी संतोष देवड़िया, गोल्डी जैन, सुमन लल्ला, चतुर्मास कमेटी से संतोष वैशाखिया, रमेश मिल्टन, सत्येंद्र जैन एवं पदाधिकारी गण उपस्थित थे। श्री दिगंबर जैन चंद्रप्रभु मंदिर से श्री पवन जैन, दिनेश जैन एवं श्री दिगंबर जैन महासभा की महाराष्ट्र अध्यक्षा डॉक्टर अर्चना जैन एवं विनायक जैन, महिला जागृति मंच से महावीर कार्ट की अध्यक्षा चंद्रकांता कासिलवाल, सुनीता लल्ला, रीता लल्ला, बड़कस चौक महिला मंडल के सभी सदस्य एवं समाज के सभी गणमान्य अतिथि उपस्थित थे। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय Nagpur, B L Ambani college of commerce Mumbai, KBP Hinduja college commerce Mumbai के शिक्षा विभाग, मुंबई विश्वविद्यालय और महिला अध्ययन और अनुसंधान केंद्र, रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर के संयुक्त तत्वाधान में सावित्रीबाई की एक सौ इक्यानवीं जयंती मनाने के लिए एक ऑनलाइन कार्यक्रम आयोजित किया गया। सावित्रीबाई फुले महाराष्ट्र की एक शिक्षाविद, समाज सुधारक और कवयित्री थी। उन्हें भारत की पहली महिला शिक्षिका माना जाता है। उन्होंने भारत में जाति और लिंग आधारित भेदभाव को खत्म करने के लिए अथक प्रयास किया। भारतीय समाज में भेदभाव पर आधारित भाषण डॉक्टर सुनीता मगरे प्रोफेसर और शिक्षा विभाग प्रमुख मुंबई विश्वविद्यालय ने व्याख्यान दिया। उन्होंने समाज और शिक्षा के क्षेत्र में सावित्रीबाई और महात्मा ज्योतिराव फुले की अनसुनी यात्रा पर प्रकाश डाला। डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार प्राचार्य दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय ने स्वागत भाषण के साथ दर्शकों को सम्मान संबोधित किया और उन्होंने ज्ञान ज्योति सावित्रीबाई फुले की प्रेरणादायक कविता गो गेट एजुकेशन आभासी दर्शकों को सुनाई। उसके बाद डॉक्टर राजेश्वरी राणा, डॉक्टर मीनू मदलानी और डॉक्टर जितेंद्र अहिरकर ने अपने अपने विचार व्यक्त किए। आयोजन के लिए वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर लगभग 500 से अधिक संख्या में दर्शक उपस्थित थे।
अखंड भारत विचार मंच की ओर से मानकापुर के प्राचीन शिव मंदिर में श्री राम कथा का आयोजन जारी है। कथा के तीसरे दिन चित्रकूट धाम निवासी श्री राम कथाकार राजन महाराज ने श्री राम कथा की महिमा का बयान करते हुए कहा कि भगवान श्री राम ने कुछ जीवों का उद्धार किया है, लेकिन श्री भगवान श्री राम की कथा तो करोड़ों लोगों का उद्धार कर रही है। राम कथा सुनो, कृष्ण कथा सुनो, हरि कथा सुनो, आपके जो भी इष्ट हैं उनकी कथा सुनो, क्योंकि इस धरती पर अगर वास्तव में कुछ सुनने के लिए है तो वह सिर्फ भगवान की कथा है। जिसने पहले सुनी है वे भी दोबारा सुने। रामचरित्र को जीवन में धारण करने की कोशिश करें। श्री राम जी का चरित्र सुनते सुनते जो तृप्त हो जाते हैं उन्होंने उसका विशेष रस जाना ही नहीं। जो जीवन मुक्त महामुनि हैं वे श्री राम भगवान के निरंतर गुण सुनते रहते हैं। एक बार कथा में आकर देखो, तभी तो जान पाओगे कि कथा का क्या महत्व है। यदि किसी व्यक्ति को तैरना सीखना है तो पानी में जाना पड़ेगा। इस आशय के विचार राजन महाराज ने प्रवचन के दौरान व्यक्त किए। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 वर्ष आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महारोग निदान केंद्र, एम्स, आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है।
देश की प्रथम महिला शिक्षिका व समाज सेविका सावित्रीबाई फुले व स्वतंत्रता सेनानी एवं पूर्व महापौर स्वर्गीय बाबूलाल टक्का मोरे के जयंती पर पूर्वी अजय टक्का मोरे व सरिता अजय टक्का मोरे ने लाइफलाइन ब्लड बैंक में जाकर रक्तदान किया। इस अवसर पर प्रमुख रूप से पूर्व विधायक गिरीश व्यास, डॉक्टर हरीश वरंभे, अजय टक्का मोरे, प्रवीण सातवने आदि उपस्थित थे। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur मंडल द्वारा मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल के मार्गदर्शन और वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक विकास कुमार कश्यप के दिशा निर्देशों के अनुसार कृषि और बागवानी उत्पादों को ले जाने के लिए फिर एक बार मंगलवार सुबह साढ़े पाँच बजे छिंदवाड़ा से संकरेल के लिए किसान रेलगाड़ी क्रमांक शून्य शून्य पाँच नौ एक चलाई जा रही है, ताकि किसानों को राहत देने के साथ साथ ढुलाई में 50 प्रतिशत की छूट से किसान को लाभान्वित किया जा सके। इसके अलावा कम लागत पर कृषि उपज नए संभावित मार्केट तक पहुंचाना भी किसान रेल के मुख्य उद्देश्यों में से एक है। ये किसान रेलगाड़ी क्रमांक शून्य शून्य पाँच नौ एक छिंदवाड़ा से संकरेल के लिए आज सुबह Nagpur से साढ़े पाँच बजे, इतवारी से साढ़े दस बजे, गोंदिया से साढ़े बारह बजे, दुर्ग से साढ़े तीन बजे, रायपुर से साढ़े चार बजे, बिलासपुर से साढ़े सात बजे, रायगढ़ से पौने दस बजे, झारसुगुड़ा से पौने ग्यारह बजे, राउरकेला से रात एक बजे, टाटा से सुबह साढ़े चार बजे, खड़गपुर से सुबह सात बजे गुजरते हुए संकरेल कल सुबह नौ बजे पहुंचेगी। ये किसान रेल किसानों को उनके उत्पादों की अच्छी कीमत दिलाने में मददगार साबित होगी। मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उपल के नेतृत्व में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur मंडल द्वारा माल लदान के क्षेत्र में अपने शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए दिसंबर 2021 में शून्य दशमलव आठ आठ मिलियन टन माल लदान किया गया है, जिसके फलस्वरूप चौहत्तर करोड़ अड़सठ लाख रुपए की आय हुई है। ये पिछले साल की इसी अवधि की तुलना में सात दशमलव तीन दो प्रतिशत अधिक लदान है तथा आय के दृष्टिकोण से अड़तीस प्रतिशत अधिक है। बिजनेस डेवलपमेंट यूनिट के माध्यम से पारंपरिक सामानों के अलावा कई नई वस्तुओं का भी परिवहन रेलवे द्वारा किया जा रहा है। साथ ही मौजूदा नेटवर्क में मालगाड़ियों की गति में भी काफी वृद्धि की गई है तथा कई तरह की रियायतें छूट के फलस्वरूप सभी हितधारकों के लिए लागत की बचत हो रही है। इससे माल ढुलाई एवं राजस्व अर्जन में अच्छे प्रदर्शन के रूप में परिणाम मिल रहे हैं। इसके अलावा इस माह पार्सल लदान के अंतर्गत दिसंबर तक कुल एक हजार दो सौ इकतालीस टन पार्सल की लोडिंग से सत्ताईस लाख तेरह हजार रुपए आय अर्जित किया गया है। इस माह किसानों को राहत देने के साथ साथ ढुलाई में 50 प्रतिशत की छूट के साथ कम लागत पर उपज नए संभावित मार्केट तक पहुंचाने के उद्देश्य से दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur मंडल द्वारा इस माह दो बार किसान रेल चलाई गई है। हाल ही में महाराष्ट्र प्रदेश महिला कांग्रेस की अध्यक्षा संध्या सवालाखे ने नई कार्यकारिणी घोषित की। इसमें लगातार तीसरी बार डॉक्टर ऋचा राजकुमार जैन को महाराष्ट्र के महासचिव पद पर नियुक्त किया गया है। पहली बार 2013 में अध्यक्षा कमला बहवारे ने उनकी नियुक्ति की थी। द्वितीय बार 2015 में एडवोकेट चारुलता टोकस के साथ लगभग छह साल कार्य करने का मौका मिला और महाराष्ट्र में अपनी अलग छवि बनाई। साथ ही तीसरी बार फिर से संध्या सवालाखे द्वारा डॉक्टर ऋचा जैन को महाराष्ट्र का महासचिव बनाया गया। डॉक्टर ऋचा जैन ने इस नियुक्ति पर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी अध्यक्षा सोनिया गांधी, केंद्रीय महामंत्री प्रियंका गांधी, अखिल भारतीय महिला कांग्रेस अध्यक्ष नेटा डिसूजा, महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले, प्रदेश महिला कांग्रेस अध्यक्ष संध्या सवालाखे, शहर कांग्रेस अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे, प्रदेश महासचिव अतुल कोटेचा एवं सभी प्रदेश कार्यकारिणी सदस्यों को धन्यवाद किया। डॉक्टर ऋचा जैन कई संस्थाओं से जुड़कर राष्ट्र के हित में कार्यरत रहती है। इस अवसर पर प्रदेश वक्ता अतुल लोंढे, अतुल कोटेचा, महाराष्ट्र प्रदेश महिला कांग्रेस आशा राउत, कांता पराते, नफीजा अहमद, विजया ढोले, रिंकू जैन आदि ने डॉक्टर जैन को बधाई दी।
रूबी सोशल वेलफेयर सोसाइटी के प्रांगण में क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले जयंती के अवसर पर कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत सावित्रीबाई फुले की तस्वीर पर माल्यार्पण करके किया गया। इस कार्यक्रम में संस्था में पढ़ने वाले सभी विद्यार्थी, परिसर की लड़कियां और संस्था के सदस्यगण उपस्थित थे। इस अवसर पर मान्यवरों द्वारा सावित्रीबाई फुले के जीवन और उनके कार्यों पर प्रकाश डाला गया। काली माता क्रिकेट क्लब बंगाली समाज इतवारी Nagpur द्वारा south central railway Motibagh stadium में टेनिस बॉल भव्य क्रिकेट फेस्टिवल 2022 का आयोजन किया गया। इस प्रतियोगिता में शहर के अलग अलग क्षेत्र से बंगाली समाज की टीमों ने भाग लिया। कुल आठ टीमें इस टूर्नामेंट में शामिल हुई। SEC railway Durga Puja committee, friends club, Sarafa club, Lakshmi RC, Rani club, Sona club, Imambara club, Rani RC इन आठ टीमों ने सीरीज के नॉकआउट मैच खेले। प्रतियोगिता में फाइनल मुकाबला लक्ष्मी आरसी तथा रानी क्रिकेट क्लब के बीच खेला गया। रानी क्लब ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया एवं निर्धारित पांच ओवर में नौ विकेट खोकर 45 रन बनाए। उसी तरह लक्ष्मी आरसी ने दो विकेट खोकर 3.3 ओवर में ही लक्ष्य हासिल कर लिया। लक्ष्मी आरसी क्लब के Akshay man of the match रहे। मैन ऑफ द सीरीज का खिताब नजीम को दिया गया। विजेता टीम को पचास हजार रुपए नगद ट्रॉफी तथा उपविजेता टीम को तीस हजार रुपए नगद राशि दी गई। कार्यक्रम की अध्यक्षता अरुण धोराई ने की। कार्यक्रम को सफल बनाने में तुषार बेरा, राजीव बेरा, तरुण, श्रीकांत रॉय सहित समाज के अन्य सदस्यों ने अथक प्रयास किए। जनता के इलाज के लिए सरकारी पैसों का उपयोग न होते हुए किसी तरह बर्बाद किया जा रहा है। इसका प्रत्यक्ष उदाहरण Nagpur मेडिकल कॉलेज के परिसर में खड़ी दो एम्बुलेंस है। डॉक्टर विकास महात्मे के सांसद निधि से दो एम्बुलेंस करीब 50 लाख रुपए लागत से खरीदी गई है। पिछले दो महीनों से ये एम्बुलेंस धूल खाती परिसर में खड़ी है और उनका सदुपयोग नहीं हो रहा है। इसलिए सारे मामले की जांच होनी चाहिए और सरकारी पैसे का केवल नाम के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे निधि का दुरुपयोग होता है। इस मामले में जांच की मांग करते हुए राष्ट्रीय संगठन मंत्री मुन्ना महाजन, प्रदेश कोषाध्यक्ष भगवान दास राठी और शैलेंद्र खड़से, खैरे, रोशन सगने और निखिल भूते ने ये विचार व्यक्त किए। जनजागरण सेवा समिति द्वारा निरंतर अठारह वर्षों से नववर्ष पर गणेश टेकड़ी मंदिर में भक्तों को प्रसाद के रूप में सोनपापड़ी हलवा का प्रसाद वितरण किया जा रहा है। इसी कड़ी में शनिवार को नववर्ष की शुरुआत में गणेश मंदिर में पूजा अर्चना, गणेश स्त्रोत पाठ करने के बाद अनिल गुप्ता, खुशाल चंद नायक, दिलीप भुरे, सौरभ कहार, हरीश कुंडले, देवांशी नायक, राजू तुपकरी, दीक्षा नायक, आकाश भुरे आदि ने भक्तों में प्रसाद वितरण किया और नववर्ष की शुभकामनाएं भी दी। आभार हरीश कुंडले ने माना। समिति के पदाधिकारियों ने सुख शांति व समृद्धि के तथा कोरोना मुक्ति के लिए प्रार्थना भी की और नववर्ष का स्वागत भी किया।
शहर जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से देवड़िया कांग्रेस भवन में ज्ञान ज्योति सावित्रीबाई फुले की जयंती पर प्रधान महासचिव डॉक्टर गजराज हटेवार, उपाध्यक्ष वीणा बेलगे द्वारा सावित्रीबाई फुले की तस्वीर पर माल्यार्पण किया गया। डॉक्टर गजराज हटेवार ने अपने भाषण में सावित्रीबाई फुले द्वारा महिलाओं को शिक्षा दिलाने हेतु संघर्ष किया गया। उन्होंने समाज से लड़कर महिलाओं को सक्षम व आत्मनिर्भर बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। कार्यक्रम का संचालन कार्यालयीन प्रमुख नारायण नाखले ने किया। इस अवसर पर महिला कांग्रेस अध्यक्ष नैश अली, महासचिव महेश श्रीवास, ब्लॉक अध्यक्ष अब्दुल शकील, युवराज वैद्य, विश्वेश्वर अहिरकर, सरफराज खान, गोपाल पट्टम, अभय रणदिवे, सदानंद सपाटे, पिंटू तिवारी, छाया सुखदेवे, करिश्मा पुण्यानी, नंदा अतकरे, फिरदौस करीम, अक्षय कामले, जैनाब सहित अन्य पदाधिकारीगण उपस्थित थे। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने सोमवार को प्लास्टिक पतंगों के खिलाफ कार्रवाई की। उपद्रव खोजी दल ने 10 जोन में सैंतालीस दुकानों का निरीक्षण किया। इसके अलावा एनडीएस दस्ते ने चार प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई करते हुए बीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने सैंतालीस प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का भी निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस टीम के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने ये कार्रवाई की।
तो nagpur_hulchal में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।